सभी को तीरथ साहू का प्रणाम, नमस्कार। आपका जीवन मंगलमय हो, यही अपेक्षा है। भगवान से प्रार्थना करता हूँ सभी सुखी हो। आज जीवन के अनमोल वचन में, ज्ञान के विकास में ये भाग पांच है। भाग पांच में क्रमांक पच्चीस, क्रमांक सॉरी क्रमांक छब्बीस। संसार का सबसे बड़ा दुश्मन स्वयं की बीमारी या रोग हो सकता है। बिल्कुल सत्य है। संसार में सबसे बड़ा दुश्मन कौन है? संसार में सबसे बड़ा दुश्मन यदि है तो वह आपकी बीमारी है, चाहे जो भी रूप हो, बीमारी का छोटा रूप, बड़ा रूप। यदि बीमारी छोटे रूप में है तो आप उसको डॉक्टर को नहीं दिखाते हैं, उसका इलाज नहीं करते हैं, तो वह आपको दुश्मन की तरह काम करता है, लगातार बढ़ते जाता है, वो कम नहीं होता है। इसलिए बीमारी को दुश्मन कहा गया है और बीमारी को दुश्मन की तरह उसको समझना चाहिए और दुश्मन की तरह उसको बीमारी को हटाने का प्रयास करना चाहिए और उसका जितना जल्दी इलाज हो सके उतना जल्दी इलाज कराना चाहिए। तो बीमारी को कभी दोस्त नहीं बनाना चाहिए, बीमारी को दुश्मनों की तरह व्यवहार करना चाहिए। इसलिए बीमारी को हटाने का प्रयास ज्यादा, जैसे बीमारी हो वैसे उसको तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें, बीमारी को हल करने का तुरंत प्रयास करना चाहिए। सत्ताईसवां पॉइंट है हमारा, शिक्षा ऐसी हो जो देश को उच्च शिखर पर ले जा सके। शिक्षा कैसी होना चाहिए? शिक्षा ऐसी नहीं होना चाहिए कि हमने याद किया, पास कर लिया और हम न तो व्यवहार में ला पा रहे हैं, ना हम किसी को बता पा रहे हैं। जो शिक्षा किसी के उपयोग में ना आए वह शिक्षा में सम्मिलित है ही नहीं। बस सिर्फ पढ़ने के लिए, लिखने के लिए, दस्तखत करने के लिए बस। लेकिन शिक्षा वह है जो दूसरे के काम आ सके स्वयं के साथ साथ। तो शिक्षा वो है जो देश को उच्च शिखर पर ले जा सके। जब आपकी सही शिक्षा होगी, जब आप समझ के पढ़ेंगे, जब अर्थों को समझेंगे, उसका विश्लेषण करेंगे, उसको पूर्ण रूप से प्रैक्टिकल रूप में लाएंगे, तो वह आपकी जो शिक्षा होगी आपके दिमाग में आएगी, व्यवहार में आएगी और आप उच्च शिखर में उस शिक्षा को निश्चित रूप से पहुंचा सकते हैं। ये कंफर्म है। इसलिए सही शिक्षा निरर्थक नहीं होती, सार्थक होती है। तो शिक्षा में मन लगा करके यदि सही पढ़ते हैं, समझते हैं, उसको व्यवहारिक रूप में लाते हैं, तो वह शिक्षा अनमोल हो जाती है। अगला पॉइंट है 28, दूसरे को सम्मानित करने पर ही स्वयं सम्मानित हो सकते हैं। बहुत अच्छा पॉइंट है, कितना अच्छा पॉइंट है देखिए। जब हम दूसरे को सम्मानित करते हैं तो हम अपने आप सम्मानित हो जाते हैं। ये बहुत जगह ऐसी बात होती है, बहुत जगह ऐसे विचार आते हैं कि व्यक्ति ये सोचता है मैं किसी को सम्मान ना दूं और मुझे सम्मान मिले। ये बिल्कुल गलत है। आप क्या हैं, वो आपके गुणों को तो नहीं मांग रहा है, आपके किसी उसको तो ये नहीं कर रहा है। आप जब किसी को सम्मान देते हैं तो ही आपको सम्मान मिलता है। जब आप किसी को सम्मान नहीं देंगे तो आपको सम्मान नहीं मिलेगा। उसमें सम्मान जो है व्यक्तिगत रूप से अपना प्रभाव रहता है, लेकिन जब आंतरिक विचारधारा व्यक्ति की होगी कि मुझे सबको सम्मान देना है, सबको सम्मानित करना है, तो ऑटोमेटिक उसके सम्मान मिलने लगता है। तो सम्मान के लिए प्रेशर डालना, दबाव डालना या चापलूसी या अन्य तरीके जो है, कोई भी तरीका है, गलत तरीका है, कुछ भी तरीका हो सकता है कि आदमी एक से एक तरीका अपनाते हैं, कोई बात में, कोई कुछ में, कोई कुछ में, ताकि हमको सम्मान मिले। वास्तविक सम्मान क्या है? जब आप किसी को सही रूप से सम्मानित करते हैं तो और सबको एक समान समझते हैं, किसी के प्रति भेदभाव की भावना नहीं रखते हैं, तो वह सम्मान श्रेष्ठ है और वह सम्मान के द्वारा आपको निश्चित रूप से लंबे समय के लिए सम्मान मिलता रहता है। वह सम्मान आपका अनमोल होता है, इसलिए सम्मान देने से वास्तव में सम्मान मिलता है। ये सत्य बात है। उनतीस पॉइंट है, यह संसार शब्दों से बंधा है, सभी को प्रिय हो ऐसे शब्दों का प्रयोग करना जीवन के लिए अनमोल साबित हो सकता है। कई बार हम शब्द गलत उपयोग कर देते हैं, गुस्से में आकर के, क्रोध में आकर के, आवेश में आकर के किसी को कुछ भी बोल देते हैं, तो ये गलत है। हमें अपने जीवन में ऐसे शब्दों का प्रयोग करना चाहिए जो शब्द किसी के लिए घातक ना हो।
अब घर में, परिवार में तो कुछ बातचीत होती रहती है, उठा पटक होता रहता है, घर परिवार में थोड़ा बहुत चलता है। लेकिन आप जब व्यवहारिक रूप से बाहर जाते हैं, दूसरे समाज में जाते हैं, राज्य में जाते हैं, शिक्षा के क्षेत्र में जाते हैं, स्कूल में जाते हैं, बच्चों के सामने जाते हैं और अन्य कार्यक्रमों में जाते हैं, तो हमें ऐसे शब्दों का उपयोग नहीं करना चाहिए जो किसी के विकास को रोके और किसी के लिए घातक साबित हो और उस शब्द से कोई अपने विचार में गलत भावना ना लाए, ताकि उस वो अपने जीवन में ये ना सोचे कि इसके विचार किसी के लिए गलत नहीं है। तो शब्द ऐसे होना चाहिए जो ना तो किसी को हानि पहुंचाए और ना किसी, किसी को मन का भेदी बने, जो अच्छे विकास की ओर ले जा सके, ऐसे शब्दों को जो किसी के जीवन को बना सके, किसी के विचार को बदल सके, ऐसे शब्दों का उपयोग कभी भी सार्थक होता है और अच्छा होता है और ये विकास की पहचान है कि अच्छे शब्दों का चयन व्यक्ति को करना चाहिए। अगला पॉइंट है तीस, स्वयं के द्वारा बोले गए शब्दों का विश्लेषण या मंथन। बहुत अच्छा पॉइंट है, देखिए इसको, स्वयं के द्वारा, इसको तो ए, सभी को ध्यान रखना, मैं अपने लिए भी कह रहा हूँ, ये सभी के लिए है, मैं खुद के लिए भी कह रहा हूँ। इतना बढ़िया पॉइंट है जिसको आप यदि इस पॉइंट को अपने जीवन में उतारते हैं तो निश्चित रूप से आप बहुत कुछ प्राप्त कर सकते हैं। स्वयं के द्वारा बोले गए शब्दों का, हम जो शब्द बोलते हैं उन शब्दों का विश्लेषण या मंथन समय निकालकर आवश्यक रूप से करना चाहिए। जैसे सुबह हुआ, हमने किसको क्या बोला, किसको प्रणाम किया, किसको नमस्कार किया, हमने किसको क्या कहा। कुछ तो ऐसे होते हैं जो बोलते जाते हैं, बिना सोचे समझे कुछ भी बोल देते हैं। किसी की आदत होती है बिल्कुल एकदम बात करने की, बस हमको बात करना है, सुबह कैसे हो, हम कितने लोगों को घुमाएं, कितने को अपने बात में फंसाएं, कितने को क्या कहें, कितने को क्या ना कहें, यही विचार रहता है। उसको ऐसा कहना है तो ऐसा हो जाएगा, ये ऐसा कहना है तो ऐसा कहेगा, अपने दिमाग को जाल बना के रखते हैं।
<coughs> ये अपने मस्तिष्क के अंदर जो हम जाल बना के रखते हैं बहुत गलत है। ये खुद के लिए कभी कभी बहुत घातक हो जाता है। इसलिए विचार जो है इतने अच्छे हों और शब्द इतने अच्छे हों जो स्वयं जो हम बोलते हैं वो उनमें ना तो कोई गलती न निकाल पाए, ना ही वह। हाँ, गलतियां तो होती है, पहले हम भी सोचते थे, ये बहुत पुरानी मेरे विचार में बात आई कैसे, बहुत बड़ी बात है कि जब हम जो क्रिया करते हैं, जो हम दिन में हम जिनके साथ साथ कैसे कैसे व्यवहार करते हैं, कितने लोग मिलते हैं, कैसे लोग मिलते हैं, हम बच्चों के साथ कैसे बोलते हैं, तो इसको जब तक हम विश्लेषण नहीं करते, हम उसको उसके अर्थ नहीं निकालते कि हमने जो बोले हैं वो वास्तव में सही है, नहीं है, क्या है, कैसा है, तो हम व्यक्ति उसका जब तक विश्लेषण नहीं करेगा, अर्थ नहीं निकालेगा, तब तक वो ये साबित नहीं कर सकता कि मैं कहाँ गलत बोला हूँ, कहाँ सही बोला हूँ। कई बार ऐसा होता है, कोई भी हो व्यक्ति है, गलती सबसे होती है, तो गलत जो बोलते हैं तो गलत बोलते हैं तो उसका विश्लेषण हमको इसलिए करना चाहिए कि वो गलती दोबारा ना हो। और ऐसे जो है हमारे दिमाग में उन चीजों को अलग करने के लिए उनका जो है मनन करना चाहिए, उनमें विचार विमर्श करना चाहिए कि वास्तव में जो हमने जी आज के दिन जो हमने जिन लोगों से व्यवहार किया है उसमें शाम को आप बैठिए या किसी भी समय आप दिन भर में जो व्यवहारिक क्रियाएं करते हैं उनमें कई चीज़ें ऐसी रहती है जो गलत हो जाती है, उसका कारण क्या है, हमने गलत क्यों किया है, उसको हमने गलत गलत क्यों बोला है, इस पर भी विचार हो सकता है। तो विचार की शुद्धता जब तक उसका मनन नहीं किया जाता, जब तक उसके बारे में सोचा नहीं जाता, तब तक वह ठीक नहीं हो सकता। इसलिए ये चीज जो है आप अपने जब तक आप उसका विश्लेषण या मंथन नहीं कर सकते और उसके लिए समय आप नहीं निकालते कि हमने जो शब्द बोले हैं या जो व्यवहार किए हैं वो हमारे लिए कितने सही हैं, अगले के लिए कितने सही हैं, उसका प्रभाव हमारे ऊपर कैसा पड़ेगा, अगले के ऊपर कैसा पड़ेगा, तब तक आप जो है सही और गलत का चयन नहीं कर सकते हैं।
तो कोई भी हो, हम स्कूल में भी पढ़ते हैं तो भी हमको कैसे शब्दों का किसके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए, किसको आप बोलना चाहिए, किसको प्रणाम करना चाहिए, किस जगह पे खड़े होना चाहिए, किस जगह पे बैठना चाहिए, ये सब उसी में सम्मिलित है। व्यवहारिकता में शब्द जो है, शब्द हर कार्य में सम्मिलित होता है मानव जीवन के लिए। हम मानव जीवन में शब्दों के द्वारा ही अपने गतिविधियां और कार्य को सुचारू रूप से चलाने के लिए कार्य करते हैं, जो व्यवहारिक रूप में होते हैं, चाहे वो लिखित में हो, चाहे मौखिक हो या सूचना के रूप में हो, किसी भी रूप में हो। इसका ध्यान विशेष रूप से देना चाहिए, इसलिए इसका मंथन भी करना चाहिए और इसके बारे में सोचना चाहिए कि हम ए, सामने वाले अपने ए, दिन में, एक दिन में जो व्यवहार करता है व्यक्ति, उसका विचार विमर्श अपने शाम के या रात में पाँच मिनट का समय निकाल करके उसका मंथन कर सकता है कि मैं आज कहाँ कहाँ गया था और किससे क्या व्यवहार किया, किससे क्या बोला, कैसे बात किया, हमने कहीं गलत तो नहीं बोला, या मेरे में सुधार कहाँ है, मैं कितना अपने में सुधार कर सकता हूँ खुद के बारे में। जब आप खुद पे सुधार करेंगे तो अगला में अपने आप उसका कुछ ना कुछ प्रभाव होगा। ऐसे करते करते एक दूसरे से व्यवहारिक शुद्धता आती जाएगी और हमारे घर में, परिवार में, समाज में, देश में अच्छे शब्द आएंगे, achhe_vichar आएंगे, अच्छे विकास आएंगे। जब अच्छे शब्द होंगे तो जब शब्द अच्छे होंगे तो achhe_vichar होंगे, जब achhe_vichar होंगे तो अच्छे कार्य होगा। इसलिए इतना बढ़िया पॉइंट है ये GYAN_KA_VIKAS में कि इसके बारे में हम दिन भर आपसे बोलें तो भी कम पड़ेगा, लेकिन इतना बढ़िया लगा हमको इसको बोल करके कि जिसको हम कह नहीं सकते। कि हम एक बार और इसको बोल देते हैं कि पॉइंट तीस है, स्वयं के द्वारा बोले गए शब्द, जो भी हम बोलते हैं स्वयं के द्वारा बोले गए शब्दों का विश्लेषण या मंथन, उसके मंथन मतलब उसका सोच, स्वयं के द्वारा बोले गए शब्द का विश्लेषण या मंथन समय निकालकर आवश्यक रूप से करना चाहिए, बहुत जरूरी है।
ये मस्तिष्क के लिए भी जरूरी है और आपके सोच के लिए भी जरूरी है, बुद्धि के विकास के लिए भी जरूरी है और मन की शक्ति के लिए भी जरूरी है। जब आपके शब्द अच्छे होंगे, आपका व्यवहार अच्छा होगा, आपके कार्य अच्छे होंगे, तो आपकी आत्मिक शक्ति भी बढ़ेगी और उसमें मनोबल बढ़ता है। सबसे बड़ा शक्ति जो है संसार का, वह मनोबल होता है। इसलिए कहा गया है, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। आपके मन की शक्ति यदि प्रबल है तो आपको संसार में कोई नहीं हरा सकता है और आप बस अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हो। इससे ये शक्ति प्राप्त होगी। ये पॉइंट अमोघ अस्त्र की तरह है, इसको अपने जीवन में जरूर लाएं और अपने जीवन का विकास करें और देश का सहयोग करें। जब हमारा विचार अच्छा होगा तो हमारे कार्य अच्छे होंगे और हम देश के लिए अच्छा साबित होंगे। कभी न कभी देश में वो जब काम आएगा तो वह सभी के लिए हमेशा हमेशा के लिए अच्छा साबित होगा। अच्छा अच्छा ही होता है, बुरा बुरा ही होता है। इसलिए अच्छा बनो, अच्छा बनो, अच्छा बनो। प्रणाम।